हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर शिवांगी अगरवाल, आज हम बात करेंगे, हम ऐसा क्या करेंगी, जिसको करने से हमारा एक्स पार्टनर, हमारी लाइफ में फिर से लोट आए, हम दोनों के बीच, जितने भी डिफिरेंसेज है, जितनी भी दूरियां है, अपने आप खत्म हो हैं, हमारे साथ ऐसा कब होगा, when my ex-partner comes back, दीदी हम लोग हर दम, दूसरों की success story यूट्यूब पर देखते हैं, आपके channel पर देखते हैं, comment section में उनके comments read करते हैं, किसी ने अपने ex-partner को, सिर्फ एक दिन में attract कर लिया है, किसी की एक दम खत्म हो चुकी relationship, फिर से एक दम ठ हो गई है, पर शिवानगी दीदी हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं होता, हमारे लिए कोई technique work नहीं करती, दीदी पहले हम लोग दूसरों की success story देखने पर खुश हो जाते थे, हमको motivation मिलता था, कि हम लोग भी law of attraction के help से, अपनी love life को फिर से ठीक कर लेंगे, हम भी ऐसा करेंगे, पर अब हम जब भी दूसरों की success story देखते हैं, तो मन बहुत उदास हो जाता है, हम बहुत निराश हो जाते हैं, और मन में ऐसे ख्याल आते हैं, कि सबको success मिल रही है, सिर्फ हम को ही नहीं मिलती, सबके life partner उनके साथ है, सिर्फ हम ही अकिले है, हम ऐसी कौन सी गलतियां कर र आप लोगों की 5 ऐसी mistake बताऊंगी, जो आप लोग law of attraction की technique यूज करते समय करते हो, जिसकी वजह से same technique दूसरों के लिए work करती है, पर आपके लिए work नहीं करती, तो आज के इस video को बिलकुल भी skip मत करना, video को last तक देखना, थोड़ा समझने की कोशिश करना, कुछ भी समझ ना आये तो comment section में पूछ लेना, मैं individually आपको comment section में समझा दूँगी, तो चलिए video शुरू करते हैं, तो point number one होता है, doubt के साथ technique को शुरू करना, पहली भूल जो आप लोग करते हैं, वह यह है, आप लोग technique शुरू करने से पहले ही, यह सोचना शुरू कर देते हो कि मेरे लि अपतम गलत है, क्योंकि law of universe यह कहता है कि, हम जो भी universe में छोड़ते हैं, हम जो भी universe में send करते हैं, universe उसको ही, उस energy को ही, कई गुना करके हमें लोटा देता है, ऐसे में जब आप universe में doubt की feeling send करते हो, doubt की energy send करते हो, तो universe उस doubt की energy को, कई गुना करके आपको लोटा देता है, और आपका काम नहीं होता, पॉइंट नमबर टू यह होता है कि, आप लोग खुद ही टेकनीक को वर्क करने नहीं देते हो, इसको ऐसे समझते हैं, मेरी और राहुल की रिलेशन्शिप एकदम खराब हो गई है, राहुल ने मुझको हर जगह से ब्लॉक कर दिया है, और अब मैं हमारी रिलेशन्शिप को फिर से ठीट करने के लिए, राहुल को लव वाइब्रेशन सेंट कर रही हूँ, और जब मैं राहुल को लव वाइब्रेशन सेंट करती हूँ, एक positive energy, एक बहुत powerful energy मेरे दिल से निकल कर, मेरे हाथ से निकल कर universe तक जाती है, और universe उस powerful energy को उस vibration को receive कर लेता है, और उस vibration को राहुल तक पहुंचाता है, और वह vibration राहुल के दिल में मेरे लिए फिर से प्यार जगाती है, पर इस moment पर मैं mistake यह करती हूं की love vibration send करने के बाद भी मैं खुद भी राहूल को contact करने की कोशिश करती हूं उससे बात करने की कोशिश करती हूं तो ऐसे मैं मैं राहूल को irritate करती हूं रहुल तक एक irritation वाली vibration जाने अंजाने में send कर रही हूँ तो ऐसे में होता यह है कि universe जो एक positive energy, एक positive vibration रहुल को send कर रहे है वह ठीक से work नहीं करती तो अब से आप जब भी कोई technique करो तो सब कुछ universe पर छोड़ दो universe को अपना काम करने दो point number 3 यह होता है कि जब भी आप कोई law of attraction की technique करते हो तो आप उस technique को तो कुछ time के लिए करते हो इसको ऐसे समझते हैं मैं राहुल का प्यार वापस पाने के लिए subliminal music सुन रही हूँ पर मैं यह music रोज कितने देर सुनूंगी आधे घंटे, एक घंटे, दो घंटे और subliminal music सुनने के बाद मैं दिन भर राहुल को ही याद कर रही हूँ राहुल के लिए सोच कर दुखी हो रही हूँ तो इस situation में मैं इस technique को तो सिर्फ कुछ time के लिए कर रही हूँ पर बाकी के पूरे समय पूरे दिन, पूरी रात एक दुख वाली, एक दर्द वाली negative energy universe में send कर रही हूँ राहुल को send कर रही हूँ तो ऐसा होने पर मेरे लिए यह technique work नहीं करेगी तो अब आपको यह करना है technique करने के बाद सब कुछ universe पर छोड़ देना है ऐसा सोचना है कि मेरा काम हो रहा है universe मेरा काम कर रहे है मेरा ex partner मेरी life में वापस आ रहा है थोड़ा खुश रहने की कोशिश करनी है ऐसा नहीं कर पा रहे हो तो थोड़ा बिजी रहना start कर दो ऐसे song सुनना start कर दो जो आपको motivate करें या फिर आप चाहो तो comedy वीडियो देखना ही start कर दो मेरे कहने का मतलब है कि अपने आपको इतना busy कर लो कि दिमाग को कुछ सोचने का समय ही ना मिले point number 4 यह भी होता है कि आप लोग अपना ख्याल रखना छोड़ देते हो सजना सवरना छोड़ देते हो हसना खेलना छोड़ देते हो ठीक से खाना पीना छोड़ देते हो ऐसे में होता यह है कि जब law of attraction की technique work करने लगती है सामने वाले इंसान को आपके ex partner को आपके ख्याल आने लगते हैं वह फिर से आपकी तरफ attract होने लगता है आपकी तरफ खिंचा चला आता है पर जब आपकी हालत देखता है उसके मन में ऐसी feelings आती है आप वह इंसान नहीं हो जिससे उसने प्यार किया था आप बदल चुके हो ऐसे में वह इंसान आपके पास आकर भी आपसे दूर चला जाता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्यार की शुरुआत ही attraction से होती है और आपने अपना ख्याल नहीं रखकर अपनी attraction की energy को एकदम खत्म कर लिया है एकदम law कर लिया है तो अब आपको ऐसी बूल बिल्कुल भी नहीं करनी है सामने वाला इंसान भी आपको तब ही प्यार करेगा जब आप अपने आपको प्यार करोगे इसलिए किसी भी technique को यूज करते समय self love करना सबसे ज़्यादा जरूरी है point number 5 यह भी होता है कि आप लोग technique तो बहुत अच्छे से शुरू करते हो पर कुछ दिन करने के बाद ही आप लोग ऐसा सोचना शुरू कर देते हो कि शायद मेरे लिए technique work नहीं कर रही है मेरा काम नहीं हो रहा है मुझको अब कुछ और try करना होगा कोई और technique try करनी होगी और ऐसा करके आप अपनी सारी मिहनत को खुद ही बेकार कर देते हो सबकी situation अलग-अलग है जो technique किसी और के लिए 5 दिन में काम कर रही है हो सकता है वर technique आपके लिए 10 दिन में work करें और यह भी हो सकता है जो technique किसी और के लिए 7 दिन में काम कर रही है आपके लिए सिर्फ 2 दिन में काम कर जाए ऐसे मैं आपको युनिवस पर विश्वास बना कर रखना है ऐसे सोचना है कि मेरा काम हो रहा है युनिवस मेरा काम कर रहे हैं और अगर आप ऐसी सोच रखोगे तो 100% आपका काम हो जाएगा और अगर आप यह चाहते हो कि मैं आप दोनों को फिर से एक करने के लिए युनिवस से प्रे करूँ, तो आप अपना और अपने पार्टनर का नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, और ऐसे वीडियो जो इस वीडियो को बिना स्किप किये, पूरा देख रहे हैं, लौर ओफ अट्राक्शन को लेकर सीरियस है, ऐसे वीडियो के लिए, मैं पहले प सब्सक्राइब कर लेना, थांक्स फो वचिंग वीडियो, थांक्यू.